नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar शिक्षा विभाग के एसीएस यानी अपर मुख्य सचिव KK Pathak on the spot फैसला सुनाते हैं। अगर कहीं कोई गड़बड़ियां देखते हैं तो तुरंत फैसला, तुरंत उनकी फरमान जारी हो जाती है। इसके वजह से शिक्षकों में काफी हड़कंप भी देखने को मिलता है। शिक्षक बिल्कुल खौफ खाए रहते हैं। आपको बताया कि बीते बीते दिनों सबसे पहले KK Pathak कटिहार पहुंचते हैं। कटिहार के बाद वो भागलपुर पहुंच जाते हैं। भागलपुर में एक स्कूल में पहुंचते हैं औचक निरीक्षण के लिए और वहां वो शिक्षकों से तो जो है बातचीत करते ही हैं, साथ ही साथ छात्र छात्राओं से भी जानकारी लेने की कोशिश करते हैं कि वहां के जो शिक्षक है वो कैसे पढ़ाई करवा रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने कुछ गड़बड़ियां, कुछ खामियां भी देखी, जिसके बाद ऑन द स्पॉट फैसला सुना दिया। ऑन द स्पॉट कई सारे फरमान जारी कर दिए। अब विभाग के, के अपर मुख्य सचिव KK Pathak इन दिनों लगातार bihar का दौरा कर रहे हैं। एसीएस का पदभार संभालने के बाद KK Pathak कभी भी अपने कार्यालय में नहीं बैठते हैं। कार्यालय में बैठने के दौरान भी वे ऑनलाइन बैठक करते रहते हैं। KK Pathak सीधे जमीन पर जाकर निरीक्षण करते हैं। उनकी ओर से लगातार विद्यालयों का निरीक्षण किया जाता है। KK Pathak ने कटिहार जिले के दर्जनों स्कूलों का निरीक्षण किया है। उन्होंने कहा, वहां शिक्षकों और शिक्षा पदाधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। मिड डे मील सहित स्कूल के कैंपस में साफ सफाई को लेकर उन्होंने सख्त निर्देश दिया। उनके उसके बाद KK Pathak भागलपुर जिले के नवगछिया में पहुंचे, जहां उन्होंने स्कूलों की स्थिति देखकर नाराजगी जताई। इस दौरान उन्होंने कई फैसले ऑन द स्पॉट ही ले लिए। उनके साथ जिला शिक्षा पदाधिकारी और अधिकारियों की फौज भी मौजूद थी। KK Pathak भागलपुर के सीमावर्ती क्षेत्र नवगछिया के कई स्कूलों का निरीक्षण किए। उसके बाद वे प्रखंडों का दौरा भी करने लगे। इस दौरान उन्होंने शिक्षकों के अलावे जिला शिक्षा विभाग से जुड़े अधिकारियों को हड़काया और क्लास लगा दी। KK Pathak जैसे ही मध्य विद्यालय डुमरिया पहुंचे, वहां की व्यवस्था देखकर वे नाराज हो गए। KK Pathak ने देखा कि वहां छात्रों के लिए बनाए गए शौचालय में काफी कमी दिख रही है। इसके अलावा स्कूल के पास ही टेंट हाउस का सामान रखा हुआ है। KK Pathak से वहां के ग्रामीणों ने शिकायत की और कहा कि आपके आने की सूचना के बाद ही स्कूल खुला है। स्कूल के हेडमास्टर आते नहीं हैं, वे हमेशा गायब रहते हैं। उसके बाद KK Pathak ने तुरंत और तत्काल प्रभाव से हेडमास्टर का वेतन बंद करते हुए उन्हें सस्पेंड कर दिया। KK Pathak नवगछिया के गोपालपुर प्रखंड पहुंचे, वहां के स्कूलों की जांच की। KK Pathak ने स्कूल के शौचालय और बाउंड्री वॉल को ठीक कराने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि बच्चों के खेलकूद के लिए बाउंड्री वॉल का निर्माण जरूरी है। उन्होंने जिला शिक्षा पदाधिकारी को इसी महीने फंड अलॉट कराने का निर्देश दिया है। KK Pathak ने प्रखंड के स्कूलों से में सभी सुविधा को सही तरीके से लागू करने का निर्देश दिया और उसके बाद चलते बने। इस दौरान उन्होंने स्कूल परिसर का भ्रमण कर वहां का निरीक्षण भी किया।
वहीं दूसरी ओर उत्क्रमित मध्य विद्यालय पंचगछिया के शिक्षक की काम के दबाव की वजह से मौत का मामला सामने आया। ग्रामीणों में चर्चा है कि शिक्षक हिमांशु शेखर झा को जिला शिक्षा पदाधिकारी की ओर से टॉर्चर किया जा रहा था। डीओ की ओर से हिमांशु को रोजाना फोन कर KK Pathak के विजिट को लेकर निर्देश दिया जा रहा था। हिमांशु शेखर झा काफी दबाव में थे। ग्रामीणों का आरोप है कि साफ सफाई का रजिस्टर मेंटेन करने से लेकर बाकी काम के लिए डीओ ने परेशान कर रखा था। जिस उत्क्रमित मध्य विद्यालय में हिमांशु शेखर झा शिक्षक थे, उसी के बगल वाले स्कूल में KK Pathak निरीक्षण के लिए पहुंचे भी थे। इसके अलावे प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी और कार्यालय के अधिकारी भी शिक्षक से को परेशान कर रहे थे। शिक्षक की मौत की पुष्टि हो गई है। हालांकि कहा जा रहा है कि जांच के बाद क्लियर होगा कि मौत हार्ट अटैक की से वजह से हुई या कोई दूसरा कारण है। से KK Pathak ने शिक्षा विभाग का पदभार संभाला। लगातार शिक्षा विभाग के लचर व्यवस्था को ठीक करने की कोशिश में लगे रहते हैं। स्कूलों में अगर गड़बड़ी देखते हैं, स्कूलों में अगर कहीं कोई खामियां देखते हैं तो लगातार ऑन द स्पॉट फैसला सुना देते हैं और कोई ना कोई आदेश भी जारी कर देते हैं। KK Pathak कटिहार पहुंचे थे। कटिहार के बाद उन, वो भागलपुर पहुंच गए। भागलपुर के नवगछिया पहुंचे और वहां उन्होंने स्कूलों का जायजा लिया। वहां स्कूलों की बदहाली देख करके खूब नाराज हुए। शौचालय ढंग से नहीं था, शौचालय के पास दीवार नहीं थी। इतना ही नहीं, ये भी देखने को मिला कि स्कूल के बगल में बगल में ही टेंट का सामान जो है वो पड़ा हुआ था, जिसके बाद KK Pathak का पारा हाई हो गया और तुरंत उन्होंने हेडमास्टर की वेतन भी काट ली और उन्हें जो है तुरंत उन्होंने सस्पेंड कर दिया। साथ ही साथ एक मामला निकलकर सामने आया जब जिला शिक्षा पदाधिकारी यानी डीओ के प्रेशर के वजह से एक शिक्षक की मौत हो गई। हालांकि इस बात की कोई पुष्टि नहीं की गई है कि ये मौत जो है वो हार्ट अटैक से हुई है या कोई और वजह है। ग्रामीणों का कहना है कि लगातार शिक्षक के ऊपर जो जिला शिक्षा पदाधिकारी थे वो दबाव बनाते थे, ये कहते थे कि KK Pathak कभी भी निरीक्षण के लिए पहुंचेंगे, जिसके वजह से काम का दबाव वो प्रेशर वो प्रेशर जो है वो शिक्षक ना झेल सके और उनकी मौत हो गई है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.